नमस्कार, Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। देश में धर्मांतरण का मामला तेजी से बढ़ रहा है। कई राज्य में हिंदुओं के खिलाफ गहरी साजिश रची गई है। कभी हिंदू बनकर उनके साथ छल किया जाता है तो कभी डरा या धमकाकर। मुस्लिम लड़के हिंदू लड़कियों को फंसाने के लिए अलग-अलग घिनौनी साजिशें रचते हैं। प्यार के जाल में फंसाने के बाद उनको धर्म परिवर्तन के लिए मजबूर किया जाता है। यूपी से भी कई ऐसी खबर सामने आती है जो हैरान करने वाली होती है। ऐसा ही एक मामला बरेली से सामने आया है, क्योंकि यहाँ हिंदू लड़की नहीं बल्कि हिंदू लड़का इन जिहादियों के निशाने पर है। बरेली से आया हैरान करने वाला मामला, बंधक बनाकर युवक का धर्म परिवर्तन, बेटी से जबरन करा दिया निकाह, 14 लाख रुपए और जेवर भी हड़पे। हर रोज अलग-अलग राज्यों से जिहाद और धर्मांतरण की खबर सामने आती है, जो चिंता का विषय है। इस बार लड़की नहीं, एक युवक इनकी घिनौनी साजिश का शिकार हो गया है। दरअसल उत्तर प्रदेश के बरेली में धर्म परिवर्तन का एक अजीब मामला सामने आया। यहाँ समुदाय विशेष के एक परिवार ने एक युवक को अगवा किया और फिर उसे बंधक बनाकर उसके अश्लील वीडियोस रिकॉर्ड किए। इसके बाद ब्लैकमेल करते हुए धर्म परिवर्तन कराकर अपनी बेटी से निकाह करा दिया। यही नहीं, आरोपियों ने पीड़िता से 14 लाख रुपए भी ऐंठ लिए हैं। मामले की जानकारी होने पर युवक के पिता ने बरेली के किला थाने में तहरीर दी है, यानी शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस ने तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर मामले की छानबीन भी शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक मामला बरेली के किला थाना क्षेत्र में किला बाग का है। यहाँ के रहने वाले प्रेम शंकर ने अपनी शिकायत में बताया है कि उनके बेटा गौरव एक टेलीफोन कंपनी में नौकरी करता है। आरोपी ने पिछले साल 2 जनवरी को उसे अगवा कर लिया था। उस दिन वह ड्यूटी के लिए तो घर से निकला, लेकिन शाम तक वापस नहीं लौटा। खोजबीन करने पर पता चला कि मौला नगर में रहने वाले आरोपियों ने उसे अगवा कर लिया। इस दौरान पता चला कि आरोपियों के दबाव में उनका बेटा घर से 14 लाख रुपए भी ले गया। यह रुपए उन्होंने अपनी बेटी की शादी के लिए जोड़ रखे थे। पीड़ित पिता ने बताया कि उन्होंने अपने बेटे को आरोपियों के चंगुल से छुड़ाने के लिए 10 जनवरी 2023 को एसएसपी बरेली से मिलकर गुहार लगाई थी। उन्हें इस संबंध में ज्ञापन भी सौंपा था। बावजूद इसके उस समय पुलिस ने कोई एक्शन नहीं लिया। अब पता चला है कि आरोपियों ने अपनी बेटी के साथ उनके बेटे का एक अश्लील वीडियो रिकॉर्ड कर लिया है। यही वीडियो दिखाकर उसे ब्लैकमेल किया जा रहा है। यही नहीं, आरोपियों ने उनके बेटे का धर्म परिवर्तन कराकर अपनी बेटी से उसका निकाह भी करा दिया। इस जानकारी के बाद पीड़ित पिता ने एडीजी से मिलकर न्याय की गुहार लगाई है। अब एडीजी के आदेश पर आरोपियों के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू की है। बरेली में सीओ सेकंड संदीप कुमार ने बताया कि शिकायत के आधार पर मामले की जांच शुरू कर दी गई है। जल्द ही इस मामले में गिरफ्तारी होगी।
बता दें कि इससे पहले कई मामले धर्म परिवर्तन के सामने आए हैं, जिसमें हिंदू बेटियों को निशाना बनाया गया है। जनवरी 2023 का मामला है। उत्तर प्रदेश के बरेली में धर्म परिवर्तन का सनसनीखेज मामला सामने आया, जहां एक युवती को 11 साल तक बंधक बनाकर रखा गया। इस दौरान उसका जबरन धर्म परिवर्तन करवाकर उससे निकाह किया गया। इस दौरान कई लोगों ने उसके साथ दुष्कर्म किया। कई सालों बाद बड़ी मुश्किल से वो किसी तरह दरिंदे के चंगुल से भागकर अपनी मामी के पास पहुंची, जहां पीड़िता ने कैंट थाने में आधा दर्जन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। पीड़िता ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि वो डांसर थी और डीजे पर डांस करती थी। इस दौरान सादिक नाम का व्यक्ति उसे बहलाकर फुसलाकर अपने साथ ले गया और फिर उसे बेरहमी से पीटा और उसके साथ हैवानियत की। इसके बाद उसने जबरन उसका धर्म परिवर्तन भी करवाया और निकाह कर लिया। आरोपी ने उसे 11 साल तक बंधक बनाकर रखा। इस दौरान उस पर कई तरह के अत्याचार किए गए। आरोपी सादिक और उसके भाई ने उसके साथ दुष्कर्म किया। उसके बाद कई लोगों ने उससे जबरन संबंध बनाए। पीड़िता ने बताया कि विरोध करने पर उसे बेल्ट से पीटा जाता। 11 सालों तक उसके घर वालों से भी उसकी कभी बातचीत नहीं हुई। उनके जुल्मों से तंग आकर वो किसी तरह उनके चंगुल से बचकर अपनी मामी के पास पहुंची और अपनी आप बीती बताई। पीड़िता की मामी ने बताया कि सादिक लगातार उसे टुकड़े टुकड़े करने की धमकियां दे रहा था। इस बारे में और जानकारी देते हुए एसएसपी अखिलेश चौरसिया ने कहा कि कैंट थाना क्षेत्र में पीड़िता की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसएसपी ने बताया कि पीड़िता बंधक बनाकर उसका धर्म परिवर्तन कराया गया और 11 सालों तक बंधक बनाकर रखा गया। उसके दो बच्चे भी हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के बरेली जिले से एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आई। यहाँ एक मुस्लिम युवक ने एक हिंदू छात्रा का जबरन धर्म परिवर्तन करवाया और उसके साथ हैवानियत करने के बाद उसे चलती ट्रेन से आगे फेंककर उसकी हत्या कर दी। हद तो तब हो गई जब हत्या की सनसनीखेज वारदात के बाद कई घंटों तक दो जिलों की पुलिस सीमा विवाद में उलझी रही। फिर जब हिंदू संगठनों ने मामले को लेकर हंगामा किया तब जाकर 12 घंटे बाद मुकदमा दर्ज हुआ। दरअसल ये मामला बरेली के फतेहगंज पूर्वी थाने का है। यहाँ एक इंटरमीडिएट की छात्रा की फरियाद नाम के लड़के ने ट्रेन के आगे फेंक कर हत्या कर दी। आरोप है कि फरियाद नाम का लड़का लंबे समय से छात्रा को परेशान कर रहा था। इसके बाद उसने छात्रा का जबरन दुष्कर्म किया और फिर उसका धर्म परिवर्तन भी करवा दिया था। इतना ही नहीं, फरियाद ने इंप्रूवमेंट का फॉर्म भरने जा रही छात्रा का अपहरण किया और फिर उसे फतेहगंज पूर्वी थाना क्षेत्र में चलती ट्रेन के आगे फेंक दिया, जिससे छात्रा का शरीर दो हिस्सों में बट गया। छात्रा का शव कई घंटे तक ट्रैक के किनारे पड़ा रहा और पुलिस सीमा विवाद में उलझी रही। वहीं कई घंटे बाद जब आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं हुआ तो हिंदू संगठनों ने थाने का घेराव किया और शव को वहां पर रखकर जमकर हंगामा किया। पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई, जिसके बाद मामला तूल पकड़ा तो पुलिस के अधिकारी भी मौके पर पहुंचे और एफआईआर दर्ज की गई। फिर 12 घंटे बाद शाहजहांपुर जिले की पुलिस ने छात्रा के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। इस मामले में एसपी साउथ मानुष पारिक ने कहा कि छात्रा का शव रेलवे ट्रैक के पास से मिला। उसके शव का शाहजहांपुर पुलिस ने छात्रा का पोस्टमार्टम कराया, साथ ही आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। मामले में आरोपी फरियाद के खिलाफ धर्म परिवर्तन अधिनियम, पॉक्सो, दुष्कर्म, अपहरण और हत्या जैसी गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। अब 12 अप्रैल 2024 की बात है। इतना ही उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले से दिल दहला देने वाला मामला सामने आया। आरोप है कि विशेष समुदाय यानी कि मुस्लिम समुदाय के कुछ युवकों ने दलित लड़की को बंधक बनाकर 3 दिन तक उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया, फिर उसका धर्म परिवर्तन कर आरोपी के साथ जबरन उसका निकाह भी करवा दिया। पीड़ित परिवार ने स्थानीय थाने में इस घटना की शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने पॉक्सो एक्ट समेत कई धाराओं में केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू की। बताया गया कि आरोपियों की तरफ से पीड़ित परिवार को धमकियां भी दी गई। इस घटना के बाद एसपी वृंदा शुक्ला ने पीड़ित परिवार से गांव जाकर उनसे मुलाकात की, साथ ही पीड़ित परिवार को न्याय का पूरा भरोसा भी दिलाया। आरोपियों को पकड़ने के लिए टीमों का गठन भी कर दिया गया। बताया जा रहा है कि पीड़िता की मां बोल नहीं सकती और मायके में ही अपने 15 साल की नाबालिग बेटी के साथ रहती है और अपने बुजुर्ग मां की देखभाल करती है। आरोप है कि बीते 3 फरवरी को पीड़िता घर के पास रहने वाले अनीस, सद्दाम, मोहिद्दीन, अलीम और बोरा गांव के खेत से काम कर रही नाबालिग को उठाकर अपने साथ ले गए। फिर किसी अज्ञात गांव में उसे रखकर 3 दिनों तक उसके साथ हैवानियत की। फिर एक मौलवी को बुलाकर जबरन उसका धर्म परिवर्तन कराया गया और उससे निकाह कर लिया गया। इसके बाद शिकायत न करने की शर्त पर आरोपी पीड़िता को उसके घर के बाहर बेहोशी की हालत में छोड़ गया। लोक लाज की वजह से पीड़ित परिवार ने इस घटना का जिक्र किसी से भी नहीं किया, लेकिन 2 महीने बाद आरोपी पीड़िता को अपने साथ जबरन भेजने का दबाव बनाने लगा। ऐसा ना करने पर उसे जान से मारने की धमकी दी गई। पीड़ित की मौसी ने थाना हरदी में इस घटना की लिखित शिकायत दर्ज करवाई। वहीं एसपी वृंदा शुक्ला ने बताया कि शिकायत मिलते ही 5 आरोपियों के खिलाफ किडनैप, पॉक्सो, हैवानियत, धर्म परिवर्तन समेत कई धाराओं में केस दर्ज कर लिया गया है और मामले की जांच की जा रही है। गांव पहुंचकर पीड़ित परिवार के बयान भी दर्ज कर नाबालिग को मेडिकल के लिए भेज दिया गया। 2 लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ भी की जा रही है। जल्द ही अन्य आरोपियों को भी पकड़ लिया जाएगा। तो जिस तरह की घिनौनी हरकत इन जिहादियों की तरफ से की जाती है, उसके बाद सीएम योगी का इन पर तगड़ा एक्शन भी देखने को मिलता है, इनका इलाज भी होता है, जिसके बाद इनमें खौफ का माहौल भी देखा जा रहा है। इस स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।